खप्रा बिटल जिसका साइंटिफिक नेम होता है ट्रोगोडर्मा ग्रिनेरियम जिसको हम वीट वीविल भी बॉलते हैं तो ये भी एक ट्रू वीविल नहीं होगा क्योंकि ट्रू वीविल जो होती है वो बिलॉंग करती है टू दा फैमिली सरक्यू लिनेयोडिया जबकि इस पर फीड कर सकते हैं तो इसलिए केरिटीन डर्मिस्टीड या इनको खहा जाता है उसके अलावा इनका जो अडल्ट होता है खप्रा बिटल जो होता है ओवल डाक ब्राउन कलर का होता है और इनका जो हैड होता है वो कैसा होता है कॉंट्रेक्टाइल होता है क्लब्ड एंट किसी ग्रेंड वगेरा के उपर इन्फेसिशन करते हैं तो यह अपनी स्कीन्स या सीटिया वगेरा वहीं छोड़ देते हैं जिसके कान जब अगर ऐसे ग्रेंड को कंज्यूम कर लिया जाता है तो वो गेस्ट्रिक गेस्ट्रेंटर्स्टैनल प्रॉब्लम्स या फिर ऐलर्जिक रियक्शन्स कोज करते हैं उसके बनाती है कि इसके लाइफ साइकल लाइफ साइकल यह सिलोपिटैरा ओर्डर से भिलॉंग करता है तो इसके अंदर चारी फेजिस आएंगे अडल्ट, अडल्ट से एक, एक से लार्वा और लार्वा के बाद प्यूपा तो यह इसके लाइफ साइकल होती है खप्रा बीटल के अंदर अगर दिस्ट्रिबिशन के बात करते हैं तो व्ल्ड वाइड यह दिस्ट्रिबिटिटिड होता है अगर हम इसके बात करते हैं तो इसके अंदर वीट वीवेल यानि के वीट के अपर तो यह मिलता ही है उसके अलावा जो ग्रेंस होते हैं दूसरे राइस हो गया पाजरा, मेज वगहरा के अपर भी यह मिलता है उसके बाद general appearance होगी कि जो adult होता है वो कैसा होता है कि dark brown color का होता है उसके अलावा इसके उपर क्या होती है कि इसके length होती है 5-7 mm इसके length होती है contractile head होता है और females जो होती है वो बड़ी होती है larger होती है than males life cycle इनके life cycle जो होती है वो complete होती है 34-76 days यानि इनके जो life cycle होगी वो approximately 1 month से लेके 2 months 15 days के अंदर इनके life cycle complete होती है तो दूसरों के comparison में इनके जो life cycle है वो काफी बड़ी होगी life cycle अगर बड़ी होगी तो जो stages के लिए time लगेगा वो भी क्या होजाएगा जादा होगा तो सबसे पहले क्या होगा इनके अंदर जो adult होती है जैसे ही वो emerge करती है उसके एक दो दिन के बाद ही वो population करना start कर देते हैं और इसके अंदर एक और point क्या होता है कि जो इनके अंदर larval period होता है यानि कि कितने दिनों के अंदर larva जो होगा फिर वो pupa के अंदर convert होगा या pupation undergo करेगा वो depend करता है कि जो beetle है वो male है या फिर वो female है इस चीज के पर time जो होता है या larval period जो होता है usually ये चीज जो होती है वो temperature के पर depend करती है summer's या winters summer के अंदर time कम लगता है और winter's के अंदर जादा time लगता है उसके बाद इसके अंदर है कि जब सबसे पहले जो females होती है और इसके अंदर एक और चीज क्या है we wills क्या खरते है कि female जो होती है hole create करती है grain के अंदर और उसके बाद वो eggs को lay down करती है उस hole के अंदर और कुछ gelatinous substances उसे वहाँ पर attach कर देती है लेकिन इनके अंदर क्या होता है कि जो female होती है वो on the surface of grain होता है वही वहाँ पर ही egg देती है जैसे pulse beetle के अंदर होता है लेकिन यहाँ पर जो larva बनती है वो grain के अंदर क्या नहीं करते है boring नहीं करती है तो यानि कि वो सिर्फेस जो होता है grain का उसको damage करते है तो इसलिए जो सबसे पहले क्या होती है कि female upper surface of grain के उपर जो होती है एक्स को lay down करती है और उसके बाद क्या होता है कि एक्स जो होते है वो वैसे होंगे कि small होते है transparent होते है semi transparent होते है white color के होते है 0.5 mm जो होती है उनका size होता है और एक female जो होते है 150 के लगबग जो होती है एक्स जो होती है वो lay down करती है उसके बाद आता है कि जो grub होता है कि incubation period कितना हो जाएगा 5 से 15 दिनों का क्योंकि life cycle काफी बढ़ी है तो वरना जो दूसरे होते है उनके अंदिर incubation period approximately one week का होता है तो यहाँ पर क्या होगा कि जो incubation period होता है वो होता है 15 days का 5 से 16 दिनों का उसके बाद जो grub बाहर निकलता है जिसको हम larva बोलते हैं तो वो brown color का उतर काफी जादा hairy होता है अब यह क्या करता है जो broken grains होती है उनका जो embryo होता है उसके उपर यह feed करता है grub जो होता है embryo के उपर feed करता है broken grains के पर और male का जो larval period होता है वो 19 to 28 days का होता है female का एक week जादा होता है तो 20 to 37 days का उसका larval period होता है full grown जो होता है यह 5 mm का होता है और अडल्ट 5 से 7 mm का होता है और लार्वा क्या होता है पांच mm का होता है उसके बाद यह हाइबरनेट भी कर सकता है क्योंकि यहाँ पे इस डाइग्राम के अंदर कि जो लार्वा होता है most commonly detect किया जाता है और and also the resting of the dipos life stage क्योंकि इसी stage के अंदर वो क्या करता है हाइबरनेशन का जाता है यानि winter sleep उसके बदाता है कि प्यूपा की एक rough brown color के कूकून के अंदर वो pupation undergo करता है और pupation का भी approximately 4 to 17 days यानि कि 2 weeks का time उसके अंदर भी लग जाता है यानि कि जब अडल्ट सोरी जो एग था वो हैच हुआ उसके अंदर भी 2 weeks का time लगा उसके बा approximately 1 month का time लगा और उसके बाद जब वो pupa stage के अंदर है यानि pupation वो करता है तब भी उसको approximately 1 week से 2 weeks का time लगता है 7 to 4 to 17 days अडल्ट जो होता है वो emerge out करता है from the grains क्योंकि जो pupation होती है वो grain के अंदर होती है और उसके बाद जो adult होता है वो भार emerge out करता है जिसकी life spend जो होती है 15 to 30 days की होती है यानि कि इदलारवा क्रहता है 1 month का और जो adult होता है वो पे approximately 1 month उसके life होती है तो इस तदी के सी अगर हम देखे तो 1 month इसकी 1 month इसकी 2 month और approximately इन दोनों को अगर हम 15 days लेके चले तो 2 month 15 days की इसकी total life cycle होती है उसके बाद आता है main damage जो main damage होता है वो pose करता है जो larva होता है and जो adult होता है वो pose करता है उसके बाद आता है कि कैसे है कि जो main damage है कि वो larva अंड慮 raft adult and the grub क्योंकि grub and the larva same thing है उसके बाद आता है क्योंकि एक तो क्या है कि यह wheat के ओपर ही नहीं बलकि दूसरे जो maize, rice वगएरा होते हैं उसके पर भी attack करता है जो grub होता है वो embryo के ओपर feed करता है जो भी grain का embryo होता है उसके पर वो feed कर जाता है तो और damage जो होता है वो mainly upper layer of the grain के ओपर जो होता है तक ही limited होता है तो अगर यह इसका control में काम आ सकता है कि अगर हम ऐसता कोई दिख रहा है कि grains हमने store कर रखे हैं और उसके अंदर वो खप्रा वीटल से infested हैं तो उनकी हम upper layer को remove कर सकते हैं उसके बाद यह भी है कि यह large number of larva skin and CTI वहीं पर छोड़ देते हैं जो कि gastrointestinal allergic reactions cause करते हैं उसके बाद destructive stages young larva damage seed के पर और older larva जो होते हैं वो पूरे के पूरे grains के उपर feed कर जाते हैं और larva सबसे destructive है लेकिन उसके अलावा adult भी है क्योंकि pupation grain के अंदर होती है उसके बाद adult जो होता है grain से बाहर emerge करता है तो control के अंदर यही आता है कि हम जो chemical controls use कर सकते हैं और उसके अलावा हम grains वगेर को sunlight के अंदर सुखा के और उनका जो moisture level है वो काफे कम कर सकते हैं और अगर हम जैसे infested grain है क्योंकि यह upper layers के उपर ही मिलते हैं तो उपर का जो grains को हम क्या करते हैं गनी बैक से cover कर लेते हैं तो जो यह जो भी stages होती हैं इनकी developing वो क्या हो करती हैं उन गनी बैक से attach हो जाते हैं जिसको गनी बैक को हम बाद में remove करके और इन pest को destroy कर सकते हैं या फिर हम नीम वगेरा यूज कर सकते हैं